हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे कि कैसे आप India में Registered Pharmacist बन सकते हैं, अपना pharmacist Registration करा सकते हैं। इस वीडियो में जो जो हम टॉपिक कवर करेंगे, अगर उनके बारे में बात करते हैं तो वो है कि pharmacist कौन होते हैं, कौन Registered Pharmacist होते हैं, कैसे आप एक Registered Pharmacist बन सकते हैं, entry level qualification pharmacy course के लिए क्या होती है, pharmacist के registration के लिए किन किन डॉक्यूमेंट की ज़रूरत होती है, कैसे आप pharmacist Registration के लिए अप्लाई कर सकते हैं, पूरे प्रोसीजर की बात करेंगे, और pharmacist Registration का स्कोप क्या रहता है, कहाँ कहाँ वो यूज हो सकता है, उसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं कि pharmacist कौन होता है। Pharmacist वो पर्सन होता है जिसके पास कोई भी pharmacy प्रोफेशन से रिलेटेड क्वालिफिकेशन होती है, मिनिमम उसमें चाहे उसके पास डी Pharmacy है, बी Pharmacy है, या वो एम Pharmacy है, या उसके पास फार्मा डी की डिग्री है। ये तो हमने बात करी है pharmacist की। अब बात करते हैं Registered Pharmacist कौन होते हैं। Registered Pharmacist की अगर हम बात करें तो Registered Pharmacist वो पर्सन होते हैं जिनके पास pharmacy प्रोफेशन से रिलेटेड क्वालिफिकेशन होती है और उनका जो नाम होता है वो pharmacy काउंसिल, जो स्टेट की pharmacy काउंसिल होती है उसमें रजिस्टर्ड होता है। जिस स्टेट में वो रह रहा हो या जहां पे वो बिजनेस कंडक्ट कर रहा है वहां की जो स्टेट pharmacy काउंसिल है उसके रजिस्टर में अगर उसका नाम रजिस्टर्ड है तो उसको हम Registered Pharmacist कहते हैं। अब बात करते हैं कि कैसे आप Registered Pharmacist बन सकते हैं। आपको pharmacist बनने के लिए एक पर्सन को एक मिनिमम क्राइटेरिया फॉलो करना पड़ता है Pharmacy Act के अंदर। India में Registered Pharmacist बनने के लिए एक स्पेशल क्राइटेरिया दिया गया है Pharmacy Act के अंदर। एक पर्सन जो अपने आप को pharmacist के अंतर्गत रजिस्टर कराना चाहता है तो उसके पास मिनिमम या तो Diploma in Pharmacy होनी चाहिए, डिग्री होनी चाहिए pharmacy में, या फार्मा डी होनी चाहिए। तो इन क्वालिफिकेशंस को पूरा करके वो अपने आप को pharmacist Registration के लिए एलिजिबल करा लेता है, वो pharmacist Registration के लिए एलिजिबल हो जाता है। अगर आपके पास केवल Diploma in Pharmacy है तो आपको 500 घंटे की कम से कम तीन महीने के अंतराल में फिजिकल ट्रेनिंग की भी जरूरत होगी, प्रैक्टिकल ट्रेनिंग की भी जरूरत होगी किसी भी हॉस्पिटल में Registered Pharmacist के लिए एप्लीकेबल होने के लिए। और स्टेट pharmacist रजिस्टर में आपका नाम रजिस्टर होने के बाद आप Registered Pharmacist बन जाते हैं। अब बात करते हैं कि एंट्री लेवल क्वालिफिकेशन क्या होती है pharmacy Courses के लिए। अगर हम Diploma in Pharmacy की बात करते हैं जो कि एक दो साल का डिप्लोमा कोर्स होता है, तो उसमें यहाँ दिए गए क्वालिफिकेशन आपके पास मिनिमम होना चाहिए। अगर हम सिंपल शब्दों में कहें, चाहे आप नॉन मेडिकल से हो चाहे आप मेडिकल से हो, आपके पास फिजिक्स केमिस्ट्री या बायोलॉजी है या फिजिक्स केमिस्ट्री या मैथमेटिक्स है, उनमें से कोई भी, दोनों में से कोई भी है तो आप एप्लीकेबल होते हैं। चाहे आपके पास इंटरमीडिएट एग्जामिनेशन है साइंस में, या प्लस टू एग्जामिनेशन है, या प्री डिग्री एग्जामिनेशन है, या कोई पीसीआई द्वारा कोई ऐसा अप्रूव्ड क्वालिफिकेशन है जो इन सबके इक्विवेलेंट मानते हैं वो, तो आप Diploma in Pharmacy के लिए एलिजिबल होते हैं। अगर हम बी फार्मा की बात करते हैं जो कि bachelor in Pharmacy है, चार साल का कोर्स होता है, तो उसमें भी चाहे आप मेडिकल से हैं, चाहे आप नॉन मेडिकल से हैं, चाहे आप फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी से हैं, चाहे आप फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स से हैं, तो अगर आपके पास इनमें इंटरमीडिएट एग्जामिनेशन है साइंस में, प्लस टू एग्जामिनेशन है साइंस में, प्री डिग्री एग्जामिनेशन है, या कोई और कोई ऐसा क्वालिफिकेशन जो पीसीआई इसके इक्विवेलेंट मानती है, और अगर आपने Diploma in Pharmacy किया हुआ है किसी भी पीसीआई अप्रूव्ड इंस्टीट्यूशन से, तो भी आप बी फार्मा के लिए एलिजिबल होते हैं और तब आपको सेकंड ईयर में एडमिशन मिलता है। अगर हम फार्मा डी की बात करते हैं जो छः साल का कोर्स है, तो चाहे आपके पास मेडिकल है, चाहे आपके पास नॉन मेडिकल है, यानी चाहे आपके पास फिजिक्स केमिस्ट्री या बायोलॉजी है, या फिर आपके पास फिजिक्स केमिस्ट्री या मैथ है, और आपने इंटरमीडिएट की हुई है साइंस में, प्लस टू की हुई है साइंस में, प्री डिग्री एग्जामिनेशन है कोई आपके पास, या फिर कोई ऐसी क्वालिफिकेशन जिसको पीसीआई इसके इक्विवेलेंट मानता है, या आपने डिप्लोमा किया हुआ है Pharmacy में किसी पीसीआई अप्रूव्ड इंस्टीट्यूशन से, या अगर आपने बी फार्मा की हुई है तो भी आप एलिजिबल होते हैं फार्मा डी के लिए, तब आपको फोर्थ ईयर में एडमिशन मिल जाता है डायरेक्टली फार्मा डी के। अब बात करते हैं कि डॉक्यूमेंट आपको क्या-क्या रिक्वायर्ड रहेंगे Pharmacist Registration के लिए। अगर हम डॉक्यूमेंट की बात करते हैं तो सबसे पहले तो जो आपके एजुकेशनल क्वालिफिकेशन सर्टिफिकेट है, जो आपके ट्वेल्थ के है या जो इंटरमीडिएट एग्जामिनेशन की जो हमने बात करी थी, या फिर आपने अगर डिप्लोमा किया है तो डिप्लोमा के सारे सर्टिफिकेट्स, सबकी मार्कशीट्स, बी फार्मा की है तो बी फार्मा की, फार्मा डी की है तो फार्मा डी की। इसके अलावा आपका प्रूफ ऑफ आइडेंटिफिकेशन लगेगा और रेजिडेंशियल प्रूफ लगेगा जिस स्टेट में आप अप्लाई कर रहे हो Registration के लिए, और आपका डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट भी लगेगा। अगर आपने डी फार्मा की है केवल, तो उसके लिए अगर आपको Pharmacist Registration कराना होता है तो आपको प्रैक्टिकल ट्रेनिंग सर्टिफिकेट की भी जरूरत होती है, जो तीन महीने का होता है, वो आपको किसी हॉस्पिटल में करना पड़ता है, तो वो भी यहाँ पे आपका प्रैक्टिकल ट्रेनिंग सर्टिफिकेट लगेगा। इसके अलावा जो प्रिस्क्राइब फीस होती है वो आपको पे करनी पड़ेगी, आपके फोटोग्राफ लगेंगे। अगर कोई एफिडेविट माँगता है आपसे कोई भी स्टेट Pharmacy काउंसिल, तो वो आपको यहाँ पे सबमिट करना पड़ेगा। इसके अलावा आपका जो आपके इंस्टीट्यूशन से आपको करेक्टर सर्टिफिकेट मिलेगा वो लगेगा, या फिर कॉलेज लीविंग सर्टिफिकेट जो आपको होगा, माइग्रेशन के उसमें माइग्रेशन सर्टिफिकेट, या कुछ भी जो ट्रांसपोर्ट सर्टिफिकेट जो भी वहाँ पे आपके पास एप्लीकेबल होगा वो आपको लगाना पड़ेगा। इसके अलावा लेटर लगेगा Pharmacy इंस्टीट्यूशन से या कॉलेज से, जो ये दिखाएगा कि जो जहाँ से आपने डिप्लोमा किया है, डिग्री की है या फार्मा डी करी है, वो पीसीआई से अप्रूव्ड है या नहीं है, उसको पीसीआई से अप्रूवल है कि नहीं है, तो उसी के बेसिस पे आप क्वालिफाई होते हैं। अगर आपका इंस्टीट्यूशन ऐसा है जो पीसीआई से अप्रूव्ड नहीं है तो फिर आप Pharmacist Registration के लिए अप्लाई नहीं कर सकते। आपका डिप्लोमा या डिग्री जो भी सर्टिफिकेट होगा वो आपको लगाना पड़ेगा।
इसके अलावा कोई और सर्टिफिकेट अगर आपका स्टेट Pharmacy काउंसिल माँगता है तो वो भी आपको वहाँ पे सबमिट कराना पड़ेगा। अब बात करते हैं Registration Procedure के बारे में कि कैसे आप pharmacist Registration के लिए अप्लाई कर सकते हो। Pharmacy Act के अंदर अगर कोई पर्सन 18 साल से बड़ा है और वो कोई स्टेट में रह रहा है या अपना pharmacy से रिलेटेड बिजनेस वहाँ पे चला रहा है या अपना pharmacy प्रोफेशन वहाँ पे प्रैक्टिस कर रहा है, तो वो एलिजिबल होता है उस स्टेट के pharmacy रजिस्टर में अपना नाम रजिस्टर कराने के। अगर उसके पास डिग्री है, डिप्लोमा है pharmacy में, फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री में, केमिस्ट में या ड्रगिस्ट डिप्लोमा उसके पास है, तो वो अपना नाम यहाँ पे रजिस्टर्ड करा सकता है उस स्टेट Pharmacy काउंसिल में। जो आपकी एप्लीकेशन होगी वो स्टेट Pharmacy काउंसिल के रजिस्ट्रार को एड्रेस्ड होगी और जो प्रिस्क्राइब फीस होगी वो भी आपको वहाँ पे अटैच करनी पड़ेगी एप्लीकेशन के साथ। और उसके अलावा जो डॉक्यूमेंट हमने पहले डिस्कस किए हैं वो सारे आपके एप्लीकेशन के साथ लगेंगे। तो अगर वहाँ पे रजिस्टर पाता है कि, कि एक्ट के अनुसार उस वक्त जब आप अप्लाई कर रहे हो आप पूरी तरह एलिजिबल हो pharmacist Registration के लिए, तो आपका नाम वहाँ पे रजिस्टर कर लिया जाता है एज ए pharmacist. अगर रजिस्टर आपकी एप्लीकेशन को रिजेक्ट कर देता है और वो पाता है कि आप एलिजिबल नहीं हो, तो आप रिजेक्शन के 3 मंथ के अंदर ही अपना स्टेट Pharmacy काउंसिल को आप अपील कर सकते हो Registration की, और उसके बाद जो स्टेट Pharmacy काउंसिल का डिसीजन होता है वो वहाँ पे फाइनल माना जाता है। और जब आपका नाम वहाँ पे रजिस्टर हो जाता है तो फिर आपको एक सर्टिफिकेट इशू कर दिया जाता है Registration का। जो Registration प्रोसेस होता है वो स्टेट टू स्टेट वेरी करता है। कुछ स्टेट्स में ऑनलाइन होता है, कुछ स्टेट्स में ऑफलाइन होता है। कुछ स्टेट्स में आपको ऑनलाइन अप्लाई करना पड़ता है, फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आपको उनके ऑफिस में विजिट करना पड़ता है, कुछ में नहीं करना पड़ता है। तो आपको Registration प्रोसेस में बढ़ने से पहले अपना जो, जो आपका स्टेट Pharmacy काउंसिल है उसका जो कंप्लीट प्रोसीजर है उसके बारे में जान लेना जरूरी है, क्योंकि यहाँ हम जनरली एक कॉमन प्रोसीजर की बात कर रहे हैं। स्टेट वाइज स्टेट थोड़ा थोड़ा वैरी कर सकता है, तो हर स्टेट की हम बात नहीं कर रहे हैं पर्टिकुलरली। जिन स्टेट्स में ऑफलाइन प्रोसीजर होता है तो वहाँ पे जो कैंडिडेट है उसको अपने सारे डॉक्यूमेंट पर्सनली जाके वहाँ पे सबमिट कराने पड़ते हैं या पोस्ट के द्वारा वहाँ पे सबमिट कराने पड़ते हैं। और जिन स्टेट्स में ऑनलाइन प्रोसीजर होता है तो वहाँ पे जो स्टेट Pharmacy काउंसिल की वेबसाइट है उन पे जाके आपको जो जो प्रोसीजर उनकी वेबसाइट पे दिया होता है उसके हिसाब से आपको सारा डाटा, सारी इंफॉर्मेशन वहाँ पे फिलअप करनी पड़ती है और अपने डॉक्यूमेंट्स वहाँ पे अपलोड करने पड़ते हैं। फिर वो आपको फिजिकल वेरिफिकेशन के लिए बुला भी सकते हैं, नहीं भी बुला सकते हैं। ये स्टेट Pharmacy काउंसिल के जो भी प्रोसीजर है उस पर डिपेंड करता है। अब बात करते हैं कि pharmacist Registration का स्कोप क्या रहता है।
अगर हम pharmacist Registration के स्कोप की बात करते हैं तो आप गवर्नमेंट pharmacist की जॉब पे लग सकते हो। जो pharmacist की गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में जॉब होती है वहाँ पे आप जॉब कर सकते हो। प्राइवेट हॉस्पिटल्स में एज ए pharmacist आप जॉब कर सकते हो। आप अपना pharmacy स्टोर खोल सकते हो, केमिस्ट शॉप खोल सकते हो या किसी भी pharmacy स्टोर पे जॉब कर सकते हो। इसके अलावा आप फार्मास्यूटिकल, सर्जिकल या मेडिकल डिवाइसेज का डिस्ट्रीब्यूशन कर सकते हो, होलसेल ड्रग लाइसेंस ले सकते हो। इसके अलावा आप कॉस्मेटिक मैन्युफैक्चरिंग केमिस्ट के रूप पे भी काम कर सकते हो। उम्मीद करते हैं ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी होगी। Thanks for watching.